सो छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूँ छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द के 300 पदों के बारे में। जी हाँ, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है, बहुत ही महत्वपूर्ण जो है भर्ती है, काफ़ी महत्वपूर्ण जो है वैकेंसीज हैं आप ऐसे हर एक स्टूडेंट्स के लिए। जो भी स्टूडेंट जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं, भर्ती परीक्षा एग्जाम्स की स्टडी कर रहे हैं, प्रिपरेशंस कर रहे हैं, आपके लिए और कैटेगरी वाइज जो है पोस्ट जो है किस तरह से होगा 300 पोस्ट में और आपका सिलेक्शन जो है किस तरह से हो पाएगा, कितना पढ़ाई आपको करना चाहिए। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट है छात्रावास अधीक्षक बनने के लिए जो बुक लिस्ट है। जी हाँ, अगर आपको जो है बुक लिस्ट के बारे में पता नहीं होगा कि कौन-कौन से बुक पढ़ा जाता है, कौन-कौन से पुस्तकें पढ़े जाते हैं जिससे कि कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो सके, सभी जानकारी आपको इस वीडियोस में मिलने वाला है। सो वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है ताकि आपके आपको जो है सभी चीज़ों के बारे में कंप्लीट डिटेल्स और नॉलेज मिल जाए। तो अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ में जो है छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द के जो है 300 पदों पर जो है कुल टोटल जो है भर्ती होगा। और इसमें अगर हम सैलरी के बात करें तो पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये से लेकर आपको जो है अस्सी हज़ार जो है पाँच सौ रुपये आपको सैलरी मिलेगा, यानी कि पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये आपको जो है स्टार्टिंग सैलरी जो है छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द भर्ती परीक्षा में आपको मिलने वाला है। और 300 वैकेंसीज, 300 पोस्ट जो है बहुत ज़्यादा काफ़ी महत्वपूर्ण जो है भर्ती है, काफ़ी अच्छी जो है आप लोगों के लिए अपडेट है। अगर आप इन 300 पोस्ट के लिए छात्रावास अधीक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी अगर आप अच्छे से कर लेते हैं, प्रिपरेशन अच्छे से करते हैं, मेहनत अच्छे से करते हैं, हार्डवर्क करते हैं। देखिए, अगर आप बार बार जो है कोशिश करते हैं, बार बार मेहनत करते हैं, आप ये सोचते हैं कि एक बार हम तैयारी थोड़ा नॉर्मल कर लेते हैं, हम देखते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, फिर हम अगली बार और अच्छे से तैयारी करेंगे, तो शायद ज़िंदगी में जो ना आप सोचते हो कि जो मौके अपॉर्चुनिटीज़ के बार बार मिले गए, एक बार नहीं होगा तो अगली बार, मुझे भी पता है कि एक बार नहीं होगा दूसरी बार कोशिश किया जाता है, लेकिन आप ये मत सोचो ना कि इस बार हम देखते हैं कि किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगली बार हम बहुत अच्छे से तैयारी करेंगे, अगली बार जो बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाएंगे। तो आप जो है सिर्फ एक ही बार अच्छे से एफर्ट लगाइए ना, सिर्फ एक ही बार जो है इतने अच्छे से मेहनत कीजिए, इतने अच्छे से शिद्दत से जो है हार्ड वर्क कीजिए कि कामयाबी जो है शोर मचा दे। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी जो है शोर मचा दे। आपको ये चीज़ें बिल्कुल भी नहीं सोचना कि गवर्नमेंट जॉब्स हमारा लगेगा या फिर नहीं लगेगा, हम एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, इन चीज़ों के बारे में बिल्कुल मत सोचो। आपको सिर्फ तैयारी करना, मेहनत करना, हार्डवर्क करना और सभी चीज़ें पॉसिबल है, हर एक चीज़ जो है मुमकिन है अगर आप मेहनत करेंगे तो, अगर आप तैयारी करेंगे तो। अगर आप मेहनत ही नहीं करेंगे, तैयारी ही नहीं करेंगे तो कोई भी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम हो आपको बहुत ज़्यादा मुश्किलें लगने लगेगा। और ये 300 पोस्ट जो है डेफिनेटली आपके सपने को पूरा करने के लिए, छात्रावास अधीक्षक बनने के लिए, आपके ड्रीम्स को पूरा करने के लिए, जो भी आप सपने देखते हैं, जो भी आप ड्रीम्स देखते हैं, उन सभी ड्रीम्स को, उन सभी ख्वाबों को पूरा करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी महत्वपूर्ण भर्ती है। और देखो, सपने और ड्रीम्स तो उन्हीं लोगों के पूरे होंगे जो मेहनत करते हैं, जो हार्ड वर्क करते हैं, जो परिश्रम करते हैं, डेडिकेशन रहते हैं।
जो डेडिकेट रहते हैं किसी भी चीज़ को और जो उन आपके जो सपने हैं उन सभी सपनों को पूरा करने के लिए। यदि आप में भी वो शिद्दत है, अगर आप में वो एफर्ट है, अगर आप में भी वो चाहत है, अगर आप में भी वो चीज़ें लगन है, तो डेफिनेटली है कि कामयाबी जो है मिलेगा ज़रूर। कोई भी चीज़ हो आपको बहुत ज़्यादा इम्पॉसिबल लगता है या नामुमकिन सा लगने लगता है कि यार ये चीज़ें हम कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, या ये चीज़ें हमसे हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि आप कोशिश तो कीजिए, आप मेहनत तो कीजिए, आप हार्डवर्क तो कीजिए। अगर आप मेहनत ही नहीं करेंगे, तैयारी ही नहीं करेंगे, हार्डवर्क ही नहीं करेंगे और उससे पहले ही अगर आप सोचने लगोगे कि यार ये चीज़ें हमसे हो पाएगा फिर नहीं हो पाएगा, हम आगे बढ़ पाएंगे या फिर नहीं बढ़ पाएंगे, हमें कामयाबी मिल पाएगा फिर नहीं मिल पाएगा, इन सभी चीज़ों के बारे में सोचने से जो है कोई मतलब नहीं है। सिर्फ अपने सपनों के बारे में सोचो, काम के बारे में सोचो, हार्डवर्क के बारे में सोचो। जितना ज़्यादा तुम्हारा हार्डवर्क होगा, जितना ज़्यादा तुम्हारा मेहनत होगा, जितना ज़्यादा तुम्हारा एफर्ट होगा, कामयाबी भी, सक्सेस भी, प्रसिद्धि भी उतने ही ज़्यादा आपको जो है मिल पाएगा। और लोगों की परवाह जो है बिल्कुल भी मत करो। सिर्फ आपको अपने माँ बाप के बारे में सोचना, अपने भाई बहन के बारे में सोचना है कि किस तरह से मुझे गवर्नमेंट जॉब किसी भी हालत में एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करना है और अपनी फाइनेंशियल कंडीशंस अच्छे से करना है, फाइनेंशियल कंडीशंस बूस्ट करना है, एक अच्छा पैसा कमाना है, एक अच्छे पोजीशंस पर जाना है, एक अच्छे लेवल पर जाना है। इन सभी चीज़ों पर आपको जो है फोकस करना है। ये इन चीज़ों पर नहीं कि तो होगा या फिर नहीं होगा, हम आगे बढ़ पाएंगे या फिर नहीं बढ़ पाएंगे, सपने पूरे हो पाएंगे या फिर नहीं हो पाएंगे, इन सभी चीज़ों के बारे में जो है मत सोचो। सिर्फ अपने बारे में सोचो, खुद के बारे में सोचो, सेल्फ कॉन्फिडेंस इंप्रूवमेंट करो, जितना ज़्यादा हो सके मेहनत करो, जितना ज़्यादा हो सके हार्डवर्क करो। और हर एक चीज़ वो जो है मुमकिन है, हर एक चीज़ जो है पॉसिबल है अगर आप चाहो तो, अगर आप मेहनत करो तो। मैं मैं यही चीज़ बोलता हूँ कि इस दुनिया में ना कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल, नामुमकिन जैसी कोई चीज़ है ही नहीं। अगर आप छात्रावास अधीक्षक बनने का जो सपना लेकर चल रहे हैं, डेफिनेटली सपने पूरे होंगे। कोई मायने ये अब चीज़ें बिल्कुल मायने नहीं रखता कि आपके जो है दसवीं में या बारहवीं में आपका चालीस परसेंट आया है, सिर्फ आप सिर्फ पास हुए हैं तैंतीस परसेंट या पैंतीस परसेंट से, इससे कोई मतलब नहीं रखता। आपको ये चीज़ें बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि अस्सी परसेंट या नाइन्टी परसेंट वाले स्टूडेंट से ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं या उन्हीं को कामयाबी मिल सकता है। ये चीज़ें बिल्कुल गलत बात है। आपके कम परसेंट है, आप थर्ड डिवीज़न वाले हो या सेकंड डिवीज़न या फर्स्ट डिवीज़न वाले, इससे कोई मैटर नहीं करता। सिर्फ एक ही चीज़ मैटर करता है, वो है नॉलेज कि आपको कितना ज़्यादा नॉलेज है, क्योंकि नॉलेज से ही आपको जो है कामयाबी मिलेगा। नॉलेज is a power. और ना एक चीज़ और बोलना चाहता हूँ, अपने आप को कभी किसी से कम मत समझना। ये चीज़ें बिल्कुल मत समझना कि कौन कितना ज़्यादा इंटेलिजेंट है। अपने आप को कभी किसी से कंपेयर करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप जो चीज़ कर सकते हो ना वो इस दुनिया में और किसी में है ही नहीं जो कर सके। तो अपना कॉन्फिडेंस जो है बनाकर रखो और सेल्फ कॉन्फिडेंस इंप्रूवमेंट करो। डेफिनेटली आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा सक्सेस हासिल कर सकते हो, बहुत ज़्यादा आपके जितने भी ड्रीम्स हैं ना, आपके सभी ड्रीम्स, आपके सभी ख्वाब, आपके सभी सपने डेफिनेटली ज़रूर पूरे हो सकते हैं। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन वो सभी सपने ज़रूर पूरे होंगे और आप छात्रावास अधीक्षक भी बन पाएंगे।
रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर न बैठ मंजिल के मुसाफिर मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। आपको अभी तकलीफ़ें होगी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा, वो चीज़ें आपको एक अलग से लगेगा कि यार हम बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है, लेकिन हमें कामयाबी जो है नहीं मिल पा रहा है। आप रो रहे हो बहुत ज़्यादा, मुझे पता है एक स्टूडेंट्स के लाइफ में चलता क्या है, वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं, उन्हें लगने लगता है चारों तरफ से ब्लाइंड एक अंधेरा सा लगने लगता है कि अब हम ज़िंदगी में आगे बढ़ पाएंगे या फिर नहीं बढ़ पाएंगे, हम सर्वाइव कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे। आपको मैं बताना चाहता हूँ कि कितना भी मुश्किल वक्त है, कितना भी मुश्किल दौर क्यों ना हो, वक्त के साथ जो है सब कुछ बदल जाता है। वक्त लगता है थोड़ा सा, लेकिन वक्त बदलता ज़रूर है। आज ज़िंदगी में आज आपके अंधेरा है या प्रॉब्लम्स है या परेशानी है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आने वाला टाइम जो होगा, आने वाला जो समय होगा वो सेम कंडीशंस पर होगा। आने वाला टाइम जो होगा, आने वाला जो समय होगा ना, वो आज से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। तो आने वाले टाइम या आने वाले समय को आज से कहीं ज़्यादा बेहतर बनाना, अच्छा बनाना, तो उसके लिए आपको आज काम करना पड़ेगा, उसके लिए आपको आज मेहनत करना पड़ेगा। उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक तुम्हारे सपने, तुम्हारे ड्रीम्स, तुम्हारे ख्वाब पूरा ना हो जाए। और सपने देखो, यकीन मानो सपने जो है ना सच होते हैं। बस सपनों में तुम्हारी जान होनी चाहिए और उन सपनों को पूरा करने के आपके अंदर वो शिद्दत, वो एफर्ट, वो जज्बा, जो जुनून होने चाहिए। हर एक रे हर एक दिन कुछ नया होता है। रात कितना भी अंधेरा क्यों ना हो, सुबह ज़रूर आता है। आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम चाहे परेशानी कितना भी क्यों ना हो, ज़िंदगी में आपको कामयाबी, खुशियाँ ज़रूर मिलेगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द के 300 पोस्ट के आपके जो है सिलेबस के बारे में, ताकि आपको कंप्लीट जानकारी मिल सके और आप जो है गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज एग्जाम्स को जो है क्वालिफाई कर पाए और डेफिनेटली आपका एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो पाएगा। तो आप लोग जो है सिलेबस देख सकते हैं। छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द भर्ती परीक्षा में आपके एग्जाम में कुल जो है डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर हम बात करें तो आपके हिंदी के व्याकरण से आएंगे, इंग्लिश के ग्रामर से आएंगे, सामान्य ज्ञान से आएंगे, समसामयिकी घटनाक्रम, खेल कूद, देश विदेश, छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी, रीजनिंग से, इन सभी से क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आप ऐसे हर एक स्टूडेंट्स के लिए, जो भी स्टूडेंट जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी करते हैं, भर्ती परीक्षा एग्जाम्स की स्टडी करते हैं, प्रिपरेशंस करते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण जो है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए पोस्ट है। और अगर हम बात करें तो माइनस मार्किंग, ऋणात्मक मूल्यांकन भी इसमें आपको जो है देखने को मिलता है। अगर हम सिलेबस की बात कर लिए जाए तो देख सकते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चंस में सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है कंप्यूटर्स। कंप्यूटर से प्रश्न पत्र किस भाग में कंप्यूटर से पचास अंकों के पचास प्रश्न पूछे जाते हैं और इसमें आपको पच्चीस अंक प्राप्त करना जो है अनिवार्य है। इसमें एक चीज़ मेंशन किया गया है कि इतना अंक आपको जो है लाना ही लाना है, पचास में पच्चीस नंबर कैसे भी करके आपका जो है होना चाहिए। और इसमें कोई भारी बात नहीं है और इसमें कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है कि आप जो है पचास में पच्चीस नंबर नहीं ला पाएंगे, ऐसी कोई चीज़ है ही नहीं। तो अपने मन में ना ये चीज़ें थॉट प्रोसेस बिल्कुल भी थिंकिंग प्रोसेस मत लाना कि यार पचास में पच्चीस हम कहाँ से ला पाएंगे। ऊपर से माइनस मार्किंग निगेटिव मार्किंग है, तो निगेटिव मार्किंग के बारे में ज़्यादा सोचने से, ओवर थिंकिंग से जो है कुछ भी होने वाला है, इससे कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। अगर आप जो है ना, अगर आप जो है जेन्युइन मेहनत करेंगे, अच्छे से स्टडी करेंगे, प्रिपरेशंस करेंगे ना, तो डेफिनेटली है कि आराम से आपका कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो सकता है। क्योंकि कोई भी चीज़ हो बहुत ज़्यादा नामुमकिन सा लगने लगता है, आपको लगेगा कि ये चीज़ें होगा फिर नहीं होगा, हम आगे बढ़ पाएंगे या फिर नहीं बढ़ पाएंगे, सपने पूरे हो पाएंगे या फिर नहीं पूरे हो पाएंगे। लेकिन जब आप काम करते जाओगे ना, हार्ड वर्क करते जाओगे, प्रिपरेशंस करते जाओगे, तो कोई भी चीज़ें हो कितना भी ज़्यादा इम्पॉसिबल से क्यों ना हो, वो भी चीज़ें पॉसिबल हो जाता है, वो भी चीज़ें आसान हो जाता है। इसमें अगर हम बात करें कंप्यूटर्स में पचास में से पच्चीस अंक पूछे जाते हैं, जिसमें कंप्यूटर्स का परिचय, कंप्यूटर्स के उपयोग, कंप्यूटर्स के उपयोग कहाँ कहाँ किस लिए किया जाता है, इसकी बेसिक जानकारी, कंप्यूटर्स के प्रमुख भाग जिसमें आपका CPU, input device, output devices के बारे में जानकारी, प्रिंटर के प्रकार जिसमें inkjet, laser jet, dot matrix printers हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम जिसमें आपका कमर्शियल एवं ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम, वर्ड प्रोसेसर, स्प्रेडशीट के प्रेजेंटेशन के उपयोग, कार्यालय में उपयोग के लायक जो है सामान्य जानकारी, बेसिक जानकारी, इंटरनेट के उपयोग जिसमें आपका email, document searching, website searching, विभिन्न सरकारी वेबसाइटों की जो है बेसिक सामान्य जानकारी, एंटीवायरस के उपयोग जिसमें कंप्यूटर वायरस से होने वाले नुकसान एवं कंप्यूटर्स वायरस की जो है सामान्य जानकारी, मल्टीमीडिया के उपयोग जिसमें ऑडियो, वीडियो एवं टेक्स्ट का उपयोग करने की जो है बेसिक जानकारी, सीडी डीवीडी से संबंधित जानकारी, गूगल अल्टर विद यूट्यूब की सामान्य जानकारी, सर्च इंजन से वांछित जानकारी कैसे प्राप्त की जाए, इन सभी की जो है कंप्लीट पूरा बेसिक नॉलेज पूछे जाते हैं। इनपुट डिवाइसेस की बात करें तो कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, लाइट पेन हो गया, जॉयस्टिक हो गई, स्कैनर हो गए, ये आपके जो है इनपुट डिवाइसेस है। आउटपुट डिवाइसेस की बात करें तो आपके प्रिंटर, प्लॉटर, स्पीकर, प्रोजेक्टर, ये आपके जो है आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो कंप्यूटर्स की अगर हम तैयारी की बात करें तो कंप्यूटर्स की तैयारी करने के नाम जो है परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परिचय ले सकते हैं। यदि हम परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परिचय, इससे अगर आप कंप्यूटर्स की तैयारी करते हैं, इससे अगर आप कंप्यूटर्स की प्रिपरेशंस करते हैं तो डेफिनेटली आप कंप्यूटर्स में बहुत अच्छे से नंबर जो है ला सकते हैं, एक अच्छा खासा नंबर जो है गेन कर सकते हैं और डेफिनेटली है कि आपका कॉम्पिटिशन एग्जाम जो है क्वालिफाई हो पाएगा और आप जो है बहुत ही अच्छा नंबर जो है ला सकते हैं और डेफिनेटली एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो पाएगा परीक्षा मंथन का बुक से। तो इसमें आपको मैं बताना चाहता हूँ पचास में से पच्चीस अंक लाना है, इसमें आपके तकरीबन जो है चालीस से पैंतालीस नंबर जो है आ जाएगा अगर आप कंप्यूटर्स की तैयारी करने के लिए परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परिचय, इससे अगर आप एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं, इससे अगर आप एग्ज़ाम्स की स्टडी करते हैं तो।
इसके साथ अगर हम बात करें आपके हिंदी के व्याकरण, तो हिंदी के व्याकरण भी एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा होता है। आपको कोई भी चीज़ों को लाइटली नहीं लेना है कि यार ये हिंदी का क्वेश्चन है या हिंदी के प्रश्न है, हिंदी के क्वेश्चन या हिंदी के प्रश्न जो है आसानी से सॉल्व हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है। जितना ज़्यादा आपके जो है मैथ्स हो या फिर रीजनिंग्स हो, वो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा टफ लगता है। ठीक इसी तरह से ये भी चीज़ें हैं। तो हिंदी के प्रिपरेशंस की बात करें व्याकरण की, जिसमें आपका स्वर, व्यंजन, अक्षर, वर्तनी, संज्ञा, समास, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, पठित गद्यांश से सभी पूछे जाते हैं। तो हिंदी की तैयारी करने के लिए आप जो है दिल्ली आई एस अकेडमी का बुक ले सकते हैं और एक एक चीज़ों के बारे में आपको पूरे हिंदी के व्याकरण के बारे में नॉलेज होना चाहिए। काफ़ी स्टूडेंट्स को लगता होगा कि संधि विच्छेद बहुत आसान है या समास विग्रह या मुहावरे लोकोक्ति। आपको बताना चाहता हूँ मुहावरे लोकोक्ति ऐसे पूछे जाते हैं जिस क्वेश्चन का आंसर आपको जो है पता नहीं है और आपने आज तक के जो है वो मुहावरे लोकोक्ति जो है सुने भी नहीं होंगे। बहुत ज़्यादा टफ जो है पूछे जाते हैं। तो आपको डे बाय डे जो है इम्प्रूव करना है खुद के अंदर, आपको जो है तैयारी करते रहना, प्रिपरेशंस करते रहना, तब जाके वो सभी चीज़ें आसान हो जाता है, तब जाके वो सभी चीज़ें पॉसिबल सा हो जाता है। इसके साथ अगर हम बात करें आपके इंग्लिश के ग्रामर्स के, तो इंग्लिश ग्रामर से दस अंकों के कुल दस प्रश्न पूछे जाते हैं। ग्रामर्स में देख सकते हैं नंबर, जेंडर्स हो गया, आर्टिकल्स हो गए आपके। इसके साथ हम बात करें तो आपके जो है pronoun, adjectives, verbs, use of some important conjunctions, use of some important preposition, unit two में transformation of sentences, active voice, passive voice, direct indirect narration, unit three में वोकेबुलरी में जिसमें आपका synonyms, synonyms, one word substitution, spelling check, grammar, ये चीज़ें जो है पूछे जाते हैं। तो इंग्लिश की तैयारी करने के लिए आप जो है इसेंशियल इंग्लिश रश्मि सी दिशा पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं। जी हाँ, यदि आप इसेंशियल इंग्लिश रश्मि सी दिशा पब्लिकेशन के बुक से इंग्लिश की तैयारी करेंगे, इंग्लिश की प्रिपरेशंस करेंगे, तो डेफिनेटली है कि आप इंग्लिश में बहुत अच्छे से नंबर जो है ला सकते हैं और आपका एग्ज़ाम भी क्वालिफाई जो है हो पाएगा। इसके साथ हम बात करें गणित के, तो प्रश्न पत्र के इस भाग में जो है बीस अंकों की कुल टोटल जो है बीस अंक पूछे जाते हैं, जिसमें महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक यहाँ इससे संबंधित प्रश्न है, जिसमें आपका औसत निकालने से संबंधित प्रश्न, प्रतिशत हो गया, चाल, समय, दूरी, साधारण ब्याज, लाभ हानि, क्रय विक्रय, अनुपात, समानुपात, प्रतिशतता, जन्म दर व मृत्यु दर, जनसंख्या वृद्धि, ह्रास हो गया, रेखा कोण, समतलीय आकृतियाँ, त्रिकोणमिति, ज्यामिति, शंकु, बेलन, ये सभी आपके जो है आपके मैथ्स में पूछे जाते हैं। तो मैथ्स के एग्ज़ाम्स की तैयारी भी बहुत ज़रूरी है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो मैथ्स की तैयारी करने के लिए आप जो है डॉक्टर आर एस अग्रवाल का बुक ले सकते हैं। जी हाँ, यदि आप मैथ्स की तैयारी करने के लिए डॉक्टर आर एस अग्रवाल के बुक से प्रिपरेशंस करेंगे तो आप मैथ्स में बहुत अच्छे से नंबर जो है ला सकते हैं। इसके साथ हम बात करें आपके रीजनिंग्स के, तो रीजनिंग्स भी इंपॉर्टेंट रहता है। तो रीजनिंग्स के लिए आप जो है अरिहंत का मास्टर रीजनिंग ले सकते हैं। रीजनिंग्स में आपके जो है तार्किक लॉजिक वाला वस्तुनिष्ठ अंगणित पूछे जाते हैं।
तो इनसे आप जो है तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। इसके साथ हम बात करें सामान्य ज्ञान के, तो प्रश्न पत्र के इस भाग में पंद्रह अंकों के कुल पंद्रह प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, जिसमें आपके भारतीय राजनीतिक व्यवस्था एवं संविधान, भारतीय इतिहास एवं राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति के ऐतिहासिक घटनाएं, भारतीय स्वतंत्रता के इतिहास अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का घटनाक्रम, भूगोल, भारत का भौगोलिक स्वरूप, प्राकृतिक संसाधन, पर्यावरण चेतना, प्राकृतिक वनस्पतियाँ, खनिज प्रमुख, छत्तीसगढ़ का भौगोलिक पर्यावरण, ये सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए। बस आपको यही मैं बोलना चाहता हूँ, तैयारी आपको अच्छे से करना, मेहनत अच्छे से करना, हार्डवर्क अच्छे से करना और जितना ज़्यादा हो सके स्टडी पर, प्रिपरेशंस पर फोकस करना। तो सामान्य ज्ञान की तैयारी करने के लिए आप जो है कॉम्पिटिशन एकेडमी हरिराम पटेल सर का बुक ले सकते हैं। तो इस तरह से तैयारी कीजिए। और करंट अफेयर्स के लिए, सीजी करंट अफेयर्स के लिए विकास परक का मासिक पत्रिका, इसके साथ जो है इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के लिए प्रतियोगिता दर्पण लेना है, जो आपका मंथली मैगजीन रिलीज़ होता है। तो इस तरह से तैयारी करना, डेफिनेटली एग्जाम्स को क्वालिफाई कर पाओगे। अगर हम बात करें आपके जो है कट ऑफ मार्क्स की, आखिरकार जो है कट ऑफ जो है आपका कितना होगा, तो यदि आप जो है जनरल कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट्स हो तो 120 से अगर 125 नंबर आपका आ रहा है सिलेक्शन हो पाएगा। वहीं ओबीसी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट्स हो तो 115 से 120 नंबर वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। एससी कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स हो तो 110 से जो 115 नंबर वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। एसटी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट्स हो तो 105 से 110 नंबर, इतने नंबर ला, नंबर लाने वाले स्टूडेंट का कॉम्पिटिशन एग्जाम जो है क्वालिफाई हो पाएगा। सो I hope videos पसंद आया आपको। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियोस को जो है जितना ज़्यादा हो सके जो है शेयर करना। Thank you so much, मिलते हैं किसी नए वीडियो में।